Hello friends, welcome on my YouTube channel. Friends, आज हम बात करने वाले हैं backsight की, foresight की, intermediatesight की, चेंजिंग पॉइंट की, benchmark की। जब भी आप levelling करते हो, जब आप टेबल में रीडिंग फिल करते हो, तो आपको हमेशा कन्फ्यूजन रहता है कि backsight क्या है, foresight क्या है, STATION क्या है। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखें, जिससे भी कोई भी एक पॉइंट, कोई भी पॉइंट मिस ना हो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं STATION की। तो STATION क्या है? It is the point where staff is placed. जहाँ हमारा स्टाफ प्लेस होता है उस पॉइंट को हम बोलते हैं STATION. इसे हम A B C D one two three या आप जिस चीज़ से डिनोट करना चाहो उस चीज़ से डिनोट कर सकते हो। तो station is nothing, station is a point where staff is placed. जहाँ हमारा स्टाफ रखा हुआ है उस पॉइंट को हम एक नाम दे देते हैं, उसी नाम को हम बोलते हैं STATION. नेक्स्ट हमारा आता है backsight. तो first reading at benchmark is called backsight. Backsight हमारी क्या होती है? जो हमारी सबसे पहली रीडिंग होती है BENCH MARK के ऊपर, वो हमेशा backsight बोली जाती है। जब भी levelling का काम स्टार्ट levelling इंस्ट्रूमेंट से, तो सबसे पहले जो रीडिंग ली जाती है वो ऑलवेज BENCH MARK के ऊपर ली जाती है, और वो रीडिंग सबसे पहले रीडिंग हमेशा कौन सी रीडिंग बोली जाएगी? backsight. बस आप इतना समझ लीजिए कि जो पहली रीडिंग है हमारी levelling की वो हमेशा backsight होगी। नेक्स्ट बात करते हैं हम foresight की, ठीक है। The reading taken just before changing the position of instrument. Instrument की पोजीशन चेंज करने से जस्ट पहले जो रीडिंग ली जाती है उसे हम क्या बोलते हैं? foresight. सपोज एज आपने यहाँ पर सबसे पहली रीडिंग ली backsight, उसके बाद यहाँ आपने और भी रीडिंग ली, दो चार रीडिंग ली, उसके बाद क्या है आप किसी और पॉइंट की रीडिंग लेना चाहते हो, लेकिन वो पॉइंट आपसे काफ़ी दूर है, तो आपको जाहिर सी बात है कि इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन को चेंज करना होगा, उस पॉइंट के नज़दीक आपको जाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन को चेंज करते हैं। सपोज है हमने इस वाली रीडिंग के बाद इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन चेंज की, तो ये रीडिंग हमारी क्या बोली जाएगी? foresight, ठीक है। ये रीडिंग हमारी होगी foresight, क्योंकि इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन चेंज करने से ठीक पहले हमने ये रीडिंग ली है। उसके बाद क्या है, हमने यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट अपना रखा है, तो इंस्ट्रूमेंट तो यहाँ बाद में रखा है, पहले कहाँ था? यहाँ। तो चेंज करने से जस्ट पहले जो रीडिंग ली जाएगी इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन को, वो हमारी foresight बोली जाएगी। ये रही हमारी foresight. तो हम बात करते हैं चेंजिंग पॉइंट की, ठीक है। तो where the position of instrument is shifted to a new place, then this point is called changing point. Both BS and FS are taken at this point. तो हमारा ये क्या है, जब हम इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन को चेंज करते हैं, मतलब जो हमारा इंस्ट्रूमेंट है उससे एक जगह से उठा के दूसरी जगह रखते हैं। सपोज ये आपने यहाँ पर रीडिंग ली बैक साइड, फिर आपने ये ली, फिर ये रीडिंग ली, फिर ये रीडिंग ली। अब सपोज आपको यहाँ रीडिंग लेनी है इस जगह, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस मान के चलिए करीब डेढ़ सौ मीटर, दो सौ मीटर। तो यहाँ जो रीडिंग हमें लेनी है वो हम यहाँ से डायरेक्ट नहीं देख सकते क्योंकि डिस्टेंस ज़्यादा है। तो हमें क्या करना होगा, इस इंस्ट्रूमेंट को यहाँ लाना होगा इस रीडिंग के पास में, ठीक है। यहाँ आपको रीडिंग मान लीजिए हमें यहाँ लेनी है, तो हमें इंस्ट्रूमेंट अपना यहाँ कहीं सेट करना होगा, इससे हम इस रीडिंग को पास से ले सकें। तो हमें क्या करना होगा, इस इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन को उठा के यहाँ कहीं रखना होगा। इस तरीके से आप इसको समझिए। सपोज आपने ये बैक साइड ली, फिर आपको एक रीडिंग यहाँ कहीं लेनी है इस जगह। सपोज आप मान लीजिए आपने बैक साइड ली, अब हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है इस रीडिंग को मतलब काफ़ी दूरी की वजह से डायरेक्ट नहीं दिख सकता, विजुअलाइजेशन पॉसिबल नहीं है क्योंकि डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, हमें रीडिंग ब्लर दिख रही है, हमें रीडिंग क्लियर नहीं दिख रही। तो हमने क्या किया, इस इंस्ट्रूमेंट को यहाँ पर शिफ्ट कर दिया, यहाँ से इसकी पोजीशन को यहाँ शिफ्ट किया, ठीक है। तो शिफ्ट करने से ठीक पहले रीडिंग कौन सी बोली जाएगी, ये वाली हमारी रीडिंग आएगी यहाँ से, और ये वाली है, ये क्या रहेगी हमारी FS. इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन को शिफ्ट करने से पहले जो रीडिंग दी जाएगी हमारी FS हो गई। फिर हमने इसको यहाँ पर शिफ्ट किया। अब हम क्या करेंगे, इंस्ट्रूमेंट अपना यहाँ हमने शिफ्ट किया, अब यहाँ शिफ्ट करने के बाद हम दोबारा से उसी जगह, स्टाफ की पोजीशन नहीं बदली जाएगी, ध्यान रखना है, उसी जगह दोबारा रीडिंग लें। तो एक पॉइंट पर हमारी दो रीडिंग हो गई, एक तो ये FS हो गई और इंस्ट्रूमेंट शिफ्ट किया, उसके बाद हमने तुरंत वहाँ पर रीडिंग ली तो वो backsight होती है। इंस्ट्रूमेंट सेट करके तुरंत रीडिंग ली जाती है वो हमारी backsight होती है। इंस्ट्रूमेंट हटाने या शिफ्ट करने से पहले जो रीडिंग ली जाती है वो हमेशा foresight होती है। इसको आप हमेशा के लिए याद कर लें। तो इस पॉइंट पर हमारी दो रीडिंग आती है जब हमारा इंस्ट्रूमेंट एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर रखा जाता है या इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन हमारी चेंज की जाती है, तो उस पॉइंट पर हमेशा दो रीडिंग आती हैं। उसी पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, चेंजिंग पॉइंट। तो ये कन्फ्यूज़न आपकी दूर हो गई होगी कि चेंजिंग पॉइंट क्या होता है। हमेशा दो रीडिंग आती है वहाँ पर, पहले FS आएगी, स्टाफ वहीं रहेगा, फिर आप इंस्ट्रूमेंट चाहे कहीं भी सेट कर लीजिए इंस्ट्रूमेंट को, दोबारा से वहीं देखना होगा, वो क्या होगी हमारी backsight. तो दो रीडिंग हो गई, फिर हम आगे रीडिंग फर्दर ले सकते हैं, इसे इस रीडिंग को हम ले सकते हैं। ये कौन सा पॉइंट होगा, चेंजिंग पॉइंट। ये चेंजिंग पॉइंट यहाँ से क्लियर हो जाता है। अब हम बात करते हैं intermediatesight, IS जिसे आप बोलते हो, वो क्या होती है। The reading between backsight and foresight are called intermediate sight. जो हमारी backsight और foresight के बीच में जो भी हमारी रीडिंग होंगी उसे हम क्या बोलेंगे, intermediatesight. सपोज आपने यहाँ पर backsight ली, उसके बाद ये पॉइंट हमारा पास है, हमने IS ले ली यहीं से, ये भी हमारा पास है इंस्ट्रूमेंट का, हमने ये ले ली, ये भी, इसे भी हम आसानी से देख सकते हैं, हमने ये देख लिया। हमने भी इंस्ट्रूमेंट की जो पोजीशन है उससे शिफ्ट नहीं किया, हम यहीं से एक ही जगह से देखते हुए जा रहे हैं। सपोज हमें यहाँ लेनी है तो यहाँ से काफ़ी दूर हो रहा है, तो हमें क्या करना होगा, इसे शिफ्ट करना होगा। तो शिफ्ट करने से जो ठीक पहले रीडिंग मैंने आपको बताया FS, ठीक है, ये FS हो गई। तो FS और BS के बीच में जितनी भी रीडिंग ली जाएंगी वो हमेशा intermediatesight बोली जाएंगी। ये हमारा पॉइंट है। अब है हमारा नेक्स्ट reducelevel, इसे हम RL से डिनोट करते हैं टेबल में। तो it is the vertical distance to a particular point from mean sea level. RL हमारा क्या है, RL समुद्र का जो पानी का सरफेस है उससे लेके किसी पॉइंट तक की वर्टिकल डिस्टेंस है, उस डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, RL. अब ये क्या है, हमारा समुद्र का पानी हमेशा एक लेवल में नहीं रहता, ये हमेशा ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है। किसकी वजह से, ज्वार भाटा की वजह से। तो इसका अप और डाउन होने का एक एवरेज ले लिया जाता है कि यहाँ से हमें डिस्टेंस मेजर करनी है, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं मीन सी लेवल। इंडिया के अंदर जो मीन सी लेवल है वो मुंबई का सी पोर्ट लिया जाता है, ठीक है। पहले जब पाकिस्तान इंडिया के अंदर ही था तो हम कराची को ले लेते थे, अब हम कहाँ का लेते हैं, मुंबई का सी पोर्ट। तो ये क्वेश्चन आप याद कर लें कि MSL में जो हम पॉइंट है वो कहाँ से लेते हैं, मुंबई का सी पोर्ट लेते हैं। तो ये हमारा RL आपको समझ आ गया होगा कि जो मीन सी लेवल है, मतलब समुद्र के सरफेस की जो एवरेज हाइट है वहाँ से किसी पर्टिकुलर पॉइंट तक की जो डिस्टेंस होती है उसे हम RL बोलते हैं, reducelevel. ये जनरली दिया हुआ होता है, अगर नहीं दिया हुआ होता है तो हम अपने प्रैक्टिकली के लिए, कैलकुलेशन के लिए हंड्रेड मान लेते हैं, या आप अपनी तरफ से भी कुछ एज्यूम कर सकते हो। जैसे आप STATION पर गए होंगे तो आपने वहाँ पर देखा होगा कि वहाँ पर लिखा होता है M S L hundred metre, M S L one fifty metre. तो क्या होता है वो मतलब मीन सी लेवल से वो STATION हमारा इतना ऊंचा है। जितने हम हिली एरिया या आप बोलें फिर हम हिमालय की तरफ बढ़ते जाएंगे तो मीन सी लेवल से हाइट बढ़ती जाएगी। जैसे हम डाउन की तरफ आएंगे तो ये एम एस एल घटता जाता है, तो ये डिस्टेंस होती है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं benchmark की। It is the point whose distance is known from M S L. तो ये कौन सा पॉइंट होता है? ये वाला पॉइंट होता है। जिस पॉइंट का हमें RL पता होता है उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं? benchmark. यहाँ पर देख सकते हो आप, it is the point whose distance, distance को क्या है? RL, ठीक है। तो ये डिस्टेंस को हम बोलते हैं RL, जो मैंने आपको भी बताया था, is known from M S L. जिस पॉइंट का हमें RL पता होता है उस पॉइंट को हम benchmark से डिनोट करते हैं, एक नाम दे देते हैं कि हमारा ये है हमारा benchmark. लेकिन benchmark हम बोलेंगे उसी पॉइंट को जिसका हमें RL पता हो। अगर RL नहीं गिवन है तो उस पॉइंट को हम benchmark नहीं बोलेंगे। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं heightofinstrument की। तो it is the vertical distance between line of collimation and mean sea level, ठीक है। यहाँ इस फिगर से आप समझ लीजिए heightofinstrument क्या है, line of collimation. Line of collimation कौन सी लाइन होती है? लाइन ऑफ कॉलिमेशन वो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है जो आई पीस के सेंटर से निकलती हुई, यहाँ ऑब्जेक्टिव एंड है, यहाँ से निकलती हुई जो हमारा स्टाफ है या फिर इनफाइनाइट तक जाती है। ये लाइन अर्थ के सरफेस के ऑलमोस्ट पैरेलल रहती है इस तरीके से। तो इस जो इमेजिनरी लाइन है यहाँ से लेके और जो समुद्र के सरफेस का, अ, मीन लेवल है वहाँ तक की जो डिस्टेंस होगी, कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेके और यहाँ तक की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगी वो क्या होगी हमारी heightofinstrument. इस तरीके से भी समझ सकते हो आप, समुद्र के मीन सी लेवल से और benchmark तक की डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, RL. और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आप ग्राउंड पर लेते हो, सपोज ये BS है, तो हमें HI कैलकुलेट करनी है। क्या कैलकुलेट करना है हमें, HI. तो देखिए क्या फॉर्मूला हमारा बन जाएगा, हमें यहाँ तक की डिस्टेंस निकालनी है यहाँ से। देखो RL प्लस ये वाली जो डिस्टेंस है इसे हम जोड़ देंगे तो हमारा HI आ जाएगा, चाहे हमारा BS हो या फिर IS हो, जो भी है हमारा। तो HI is equal to क्या हो जाएगा, RL plus BS। तो ये हमारा फॉर्मूला इस तरीके से बन जाता है, HI is equal to RL plus BS। ऐसे ही सपोज अगर हमें RL निकालना है तो RL का क्या हो जाएगा, HI minus FS या IS। देखिए किस तरीके से हमें इस पॉइंट का तो RL पता है, सपोज एज इसका है हमारा हंड्रेड, ठीक है, और ये वाली डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक वन मीटर, तो HI क्या हो जाएगी, मैंने बताया फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हंड्रेड और प्लस वन, सो एक हो जाएगी HI हमारी।
अब सपोज जो हमारी नेक्स्ट रीडिंग होगी वो हो सकता है FS हो, IS हो, जो भी है, वो मान के चलिए यहीं से देख रहे हैं हम इसे, वो हमारी आएगी मान के चलिए आप दो मीटर, दो मीटर आ गई यहाँ से यहाँ तक। हमें क्या है अब इस पॉइंट का RL पता करना है, मतलब केवल इस ये वाली डिस्टेंस अब हमें निकालनी है। समझिए आप बात को, ये निकालनी। तो देखो आप कैसे निकालोगे, यहाँ से यहाँ तक की हमें डिस्टेंस पता है कितनी है, one zero one, one zero one metre है यहाँ से यहाँ तक, जो कि HI होगी। तो इस ये जो लाइन है यहाँ से यहाँ तक भी इतनी रहेगी। अब इस टोटल में से मैं इसे माइनस कर दूंगा तो यही तो बचेगी। तो क्या करेंगे हम, एक सौ एक में से हम क्या करेंगे, वन ज़ीरो वन में से हम, तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है उसे हम HI बोलते हैं, जो हमने कैलकुलेट कर ली है, हमारी कितनी आई है वन ज़ीरो वन मीटर, क्योंकि ये लाइन हमारी इमेजिनरी है, हॉरिजॉन्टल ही रहेगी, तो यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की भी डिस्टेंस उतनी ही रहेगी। अब आप सपोज एज ये लाइन ऐसे जा रही है, आपको ये डिस्टेंस पता है कितना है, वन ज़ीरो वन मीटर, ये क्या है आपका heightofinstrument है, ठीक है। आपको इस पॉइंट का निकालना है, इस वाले पॉइंट का, तो आप इसे माइनस कर दोगे, <coughs> यहाँ जो आया है मान के चलिए दो, तो हमारी ये वाली रीडिंग आ जाएगी। तो क्या माइनस करेंगे हम इसमें से दो, तो वन ज़ीरो वन में से हम टू माइनस करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा नाइन्टी नाइन मीटर RL। मतलब इस पॉइंट से और यहाँ तक की जो डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी, नाइन्टी नाइन मीटर। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप कि ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.